हेलो फ्रेंड्स, आज जो हम मूवी करने वाले हैं, एक सिरियल किलर मिस्ट्री है इसका नाम है एज, यह एक कोरियन मूवी है यह एक ऐसी मिस्ट्री है, जो आपको लास्ट तक कुछ भी समझ में ने आएगी लास्ट में जो ट्विस्ट है, यह भी बहुत ही खतरनाक है अगर आपको हल्यूट की सेवन मूवी की तरह सिरियल किलर मिस्ट्री मूवी पसंद है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना तो चलिए शुरू करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हमें दीखता है कच्रा डंब करने वालों को बॉड़ी कच्रे में मिलती है डिरेक्टिव कीम जब वहाँ जा रही होती है तब उसे नया एक ओफिसर जॉइन करता है जिसका नाम होता है क्यांग क्यांग ने अभी-अभी पुलिस फोस जॉइन की है जब एक क्राइम सीन पर पहुछते तो यहाँ एक लड़ की मरकर पड़ी हुई होती है यह प्रेग्न थी और प्रेग्ननसी की वज़े से भी यह मरी हुई हो सकती है जब इस बोड़ी को इन्वेस्टेट कर रहे होते है तो भी और एक छोटे से बच्ची की बोड़ी भी होने मिल जाती है इस बच्चे की जो कॉर्ड है यह भी उसको ही लगी हुई है अब डॉक्टर बोड़ी की इन्वेस्टिकेशन कर रहे होते है जब ये डॉक्टर से बुशते हैं तो डॉक्टर कहते हैं कि ये डेध प्रेग्नेंसी की वज़े से हो सकती है पर अभी तक ये शूर नहीं है Next scene में हम देखते हैं कि एक लड़की बस से जा रहे होती है बस अब स्टॉप पर आ जाती है, सब लोग चले जाते, पर ये वहाँ से उठती नहीं बसका ड्राइवर जब देखता है, तो उसका मर्डर हो चुका होता है अब हम देखते हैं कि डिटेक्टिव कीम और कैंग, ये दोनों क्राइम सिन पर पहुच गए है यहाँ कर वो देखते हैं, तो लड़ी के पेट फाड़ा होता है क्राइम से नहीं पुरा जासते हैं, और इसके बाद किम अब इसके इन्वेस्टिकेशन में लग जाती है नेक्स डे सब डिटेक्टिव की मिटिंग हो रहे होती है, तो किम इन सब को ब्रीफ करती है किम कहती है, कि हमें दो मार्डर्स मिले है, पहला मार्डर जो था, एक प्रेगनन लेडी का था और ये जो थी, इसका अबर्शन हो चुका था, एक सिरियल किलर का पैटन है जो सिरियल किलर था, इन दोनों को नहीं जानदा था, ये भी इसने इस्टैबलिस्ट किया है ये कहती है, कि ऐसा है सिरियल किलर हुआ करता था, और अब वो जेल में है, इसका नाम होता है शीन सेम पैटन अब फॉलो हो रहा है, इस पैटन में पहले प्रेगनन लेडी, फिर अबर्शन वाले और इसके बाद एक लड़की का मर्डर होने वाला है, जिसका इयर कट अफ होगा अब हम देखते हैं किम और कैंग, ये दोनों सिरियल किलर से मिलने के लिए जाने वाले होते हैं किम इस serial killer से मिलने ही पा थी क्योंकि इसका जो husband था ही इस serial killer की investigation कर रहा था तब यह pressure सहन नहीं कर पाया और उसने suicide कर ली थी किम इस serial killer को देखना सहन नहीं कर पाएगी क्यांग शिन से मिलने के लिए जाता है शिन को उसकी file पढ़ कर सुनाता है Shin ना actual में six murders किये थे जब छटा murder उसने किया था तो body उसने bank में डाली और खुद police station में चला गया था Kang उसे धमकाता है कि जल्दी से मुझे पता दो ये किया किसने है Shin Kang से कहता है कि तुमारी body और soul से heart तक जाने वाला sound क्या कवी तुमें सुना है ये एक बड़े से hole की तरह होता है Kang Shin जो कह रहा है इसमें interested नहीं होता उसे सब crime scene की photos दिखाता है Shin कहता है कि मुझे इनकी चीखे सुनाई दे रही है ये बोलता है कि जब ये लोग मर रहे होते इन्हें सब को सही सही दिखाई दे रहा होता है इसमें एक piece होता है Shin कैंग को कहता है कि तुम अब monster को पकड़ने जा रहे हो ध्यान रखना कि तुम खुद monster न बन जाओ Kang फिर यहां से चला जाता है जो serial killer है इस ये भी पता होता है कि Kim यहां इस room में नहीं है पर ये सब वो सुन रही है ये बहुत ही smart होता है अब Kang और Kim को कोई भी evidence नहीं मिला है तो अब Shane यानि की serial killer इसके psychologist के पास सुझाते है इस psychologist से वो files के गरा मांग रहे होते है ये psychologist कहिती है कि वो मेरा patient था वो कोई भी trouble में आ सके ऐसा भी कुछ भी करने नहीं वाली ये वो cigarette डगने वाली होती है क्यांग कहता है कि अगर तुम ऐसा करोगी तो और भी लोग खत्रे में हो सकते है पर ये बानने वाली नहीं होती ये जब psychologist से पूछते है कि उसने ऐसा क्यों किया होगा वो कहिती है कि वो बहुत ही raceless हुआ करता था जब वो लोगों को मारता था तब उसे अच्छा लगता था अब वो जेल में है तो वही उसे आफ फील होता होगा अब ये दोनों वहाँ से चले जाते है गाड़ी में क्यांग किम से कहता है हमें और भी शीन की investigation करनी चाहिए किम कहती है कि ये सही नहीं होगा हम अगर उसकी investigation करेंगे तो और भी time हम गवा देंगे जो real serial killer है हमें उस पर ही focus करना चाहिए ये सब invari करी रहे होते हैं तब ये और एक murder ही नहीं मिल जाता है शीन जिस pattern में murder करता था इसी pattern में ये हो रहे है ये अब इस सब में एक logic डूणडा चाहते है रिजैंग कर दिया है ये जो आदमी था इसके भी previous crime के record है अब हम नेकसिन में देखते हैं कि जिस आदमी का जिकर हो रहा था जिसने hospital से अब रिजैंग कर दिया है उसके घर पर कैंग आ जाता है जब ये आदमी अपने घर पहुचता है तो वहाँ से भागने लग जाता है कैंग भी इसका बीचा करता है भागते भागते ये कलब में आ जाता है कलब में आने के बाद इसे कोई पकड़ ना सके इसलिए एक चाको लेता है और लड़की के गले पर लगाता है कैंग शान्त हो जाता है फिर भी इस लड़की को मार कर वो भाग रहा होता है कैंग इस पर बहुत सारी गोलिया चलाता है जब इसे हॉस्पिटल में भरती करवाय जाता है तो यह कोमा में चला गया होता है यह अब हॉस्पिटल में काम करने वाले और जो पुराने serial killer यानि की शीन इन दोनों में connection बनाते है यह दोनों एक ही prison में थे यानि कि एक दूसरे को जानते थे यह जो murder हो रहे थे यह शीन ने ही करवाए है ऐसा हो सकता है कैंग अब फिर से शीन से मिलने के लिए जाता है वो कहता है कि तुम्हारी जो सब चाल थी अब वो खतम हो चुकी है शीन के pattern में जो next murder होने वाला था तो उसमें हाथ की ring missing थी अब वो murder हो नहीं पाएगा तो कैंग वो ring लेकर आता है शीन को वो चीडा रहा होता है शीन उसे कहता है कि तुम इस murder से attached हो रहे हो लोग heaven के बारे में बात करते है प्राइसचीत के बारे में बात करते है पर यह कोई कर नहीं सकता कैंग उठ जाता है शीन की collar पगड़ता है पर उसे मारता नहीं अब next scene में हम देखते है कि सब officers की meeting चल रही होती है इस meeting में इन सब के जो पॉस है यह कहे रहे होते है कि अब हम यह case मिटा देंगे शीन ने यह करवाय हो सकता है तो जल से जल शीन को फासी देने वाले है कैंग कहता है कि hospital में जो काम कर रहा था और शीन इन दोनों में सही से connection अभी हमने बनाया नहीं है वो सचमस में एक दूसरे से मिले थे या नहीं यह हमें पता नहीं है हमें और भी इसकी investigation करनी चाहिए इनके boss को नहीं लगता कि इस पर जाते investigation करनी चाहिए किम को भी यही लगता है अब एक case बन करने वाले होते है इस पर कैंग बहुत हीचिट जाता है यह था है कि आप मैं नोकरी छोड़ देने वाला हो यह frustrated हो चुका होता है कैंग का friend उसे संभालता है और एक बार में लेकर आता है थोड़ी देरे में किम भी वहाँ पहुच जाती है कैंग उसे कहता है कि आपने आपको तुम बहुत ही smart समझती हो वो case के बारे में उसे कहता है किम कहती है और भी serial killer है जिन्या में पकड़ना है बहुत सारे लोग के हम अभी भी जान बजा सकते है हम अगर stream के पीछे ही पड़े रहे तो सही से काव नहीं कर पाएंगे अगर तुम इस case के पास मुझे दिखी तुम पर भी शक कर सकता हो तुम भी travel में आ सकती हो अगर नेक्स दिन में हम देखते है रिक्ट्व को एक जगा की tip मिलने होती है वहाँ वा surveillance वगरा रख रहे होती है तब ही उन्हें एक बड़ा सा sound आता है जब वहाँ देखने के लिए जाते है वहाँ और एक murder हो चुका होता है शेंग जिस तरह से murder करता था उसी तरीके से इस murder में भी अब ring missing है किम जब देखने के लिए जाती है तो नीची उसे कुछ shadow दिखती है इसका पीछाओ करती है तो वहाँ कैंग ही होता है कैंग भी इस serial killer के पीछे पड़ा था और इसमें हो ज़ादा इंजोर हो चुका है कैंग को अब ज़ादा कुछ याद नहीं है कैंग ज़न नेजदीन पुलिस टेशन में होता है तो एक criminal से मिलने के लिए उसकी wife आई होई होती है पर इस criminal उसे मार रहा होता है कैंग फिर उस औरत को बचाता है और लेकर जाता है इसके बाद इसी औरत के साथ ये खाना खा रहा है ये हमें दिखता है जब कैंग और किम इन्नेस्टेशन कर रहे होते है जब serial killer की hearing चल रही थी वहाँ जो भी सब लोग आये थे इन सब की वो लिस निकालते है इसमें common कोन था ये वो देख रहे होते है कुछ साथाट लोगों के नाम यहाँ उभर कर आते है इन सब की वो criminal records निकालते है इसमें एक आदमी हो देखते है तो कैंग इसे पहचान लेता है कैंग केता है कि murder के आसपास मैंने इस आदमी को देखा था इस आदमी का पता वेगरा निकालते है और उसके apartment पर team लेकर जाते है जब वो apartment में घुषते है तो वहाँ खून से dates लिखी हुई होती है जिस dates पर ये खून होते है ये वो dates होती है अब किम इसमें pattern बना लेती है ये फेड से होने वाला है और ये किस date पर होने वाला है ये उसे पता है ये serial killer से बुछती है इन छे लड़कियों को तुमने मारा था क्या इसी तरह से और भी किसी को तुमने मारा है ये कह रहा होता है ये छोटे बच्चे जिस तरह से कुछ भी चीजों से खेलते है और ने तोड़ देते उसी तरह से वो ये सब करता है किसी को मारना ये उसे गलत नहीं लगता ये उसे pure instinct लगती है किम कहे थी है कि छोटे बच्चे किसी को hurt नहीं करते शिन कहता है कि मैं भी लोग को हड नहीं करता, जब मैं उन्हें मारता हूँ तो एक अच्छे प्लेस पर वो चले जाते हैं मैं उन्हें फ्री कर डालता हूँ, यह जाते जाते विश करता है, इसे लगता है कि कभी वो इस से बाहर मिल सके इसके बाद हम देहते कि Kent और किम बीच पर आये हुए हो थे Kent अपनी मदर की स्टोरी सोना रहा होता है Kent की मदर Prostitute थी यह अपनी मदर को सिस्टर बुलाया करता था यह उसकी मदर है यहोँ सबसे चुपा कर रखते थे क्योंकि इसकी मदर ट्रवल में आ सकती थी ये के था है कि जब हम दोनों बीच पर आते थे तो मेरी मदर मुझे सस्ट्रूज में दिखाई देती थी वो जैसे थी वैसे मैं उसे देख पाता था अब इसकी मदर मर चुकी है अब और एक डेट आ चुकी होती है जिस पर मर्डर होने वाला होता है ये साइकार्ट्रिस का इन सबसे कुछ ना कुछ तो लेना देना है अब साइकार्ट्रिस का ये पीछा करते है अजानक से साइकार्ट्रिस गायब हो जाती है कैंग फिर से उसी आदमी को देखता है जिसे वो हर क्राइम सीन पर देखता है इसके पीछे वो भागता है पर इसको स्पोर्ट नहीं कर पाता किम साइकेट्रिस को ढूण लेती है और साइकेट्रिस का एक लेक्चर होता है जिस लेक्चर में उसके पीछे-पीछे को पोच जाती है थोड़े टाइम में कैंग भी वहाँ जाता है लेक्चर होने के बाद ये वहाँ से जा रही होती है तो गाड़ी में ये दोनों इसका पीछा करते है ये उसका पीछा करते करते है ट्राफिक में अड़क जाते है ये साइकेट्रिस एक जगा पर जाती है कैंग पैदली इसका पीछा करने लग जाता है और इसके गाड़ी को स्पोट कर लेता है किम थोड़ी देर में वहाँ पोच जाती है वहाँ देखती है तो साइकेट्रिस मर कर पड़ी हुई होती है इस पर भी वार हो जाता है और ये भी इंजोर हो जाती है थोड़ी दिर में कैंग भी वहाँ इंजोड होको पड़ा होता है जब वो होश में आता है तो उसे लगता है कि दोनों मर चुकी है पर किम जिन्दा होती है साइकेटरिस्ट अब मर चुकी है तो शीन की फाइल जो साइकेटरिस के पास थी यह वो लेकर आते है जब वो टेप लगाते है तो साइकेटरिस्ट शीन के बारे में कह रहे होती है यह कह दिये कि शीन की मदर ने अबोर्शन करवाया था अबोर्शन करते वक्त कभी-कभी तीन महिने का अगर यह अबोर्शन होगा तो बच्चे जी भी सकते है इससे केस में शीन था शीन जब बेट में ही था तभी अवने मदर से खेह रहा था कि प्लीज मुझे हर्ट मत करो अगर तुम मुझे हर्ट करोगी तो मैं भी तुम्हें हर्ट करूँगा इसकी मदर ने अबोर्शन करवाया था पर शीन इस अबोर्शन से बच गया था बच्पन से ही औरतों के प्रथी इसी घिन थी इसी वज़ए से यह सब मडर उसने किये थे यह जब यह देख रहे होते हैं तो इनका बस वहाथ है यह कहता है कि शीन को अब उन्होंने फासी दे दी है कैंग कहता है कि क्या उसने मरने से पहले क्या कुछ बोला था उनकाफीसर कहता है कि वो खेह रहा था कि मैंने अपनी मदर को मार दिया है कैंग और केम दोनों बाहर बेटे होते है किम कैंग से खेती है कि कभी-कभी मुझे रखता है कि मेरा husband अगर मेरी जगा होता तो वो क्या करता ये अपने husband को बहुत ज़ादा miss करती है अब next scene में हम देखते हैं कि एक direct to figure out करता है psychiatrist से मिलने के लिए और एक patient आता था वो shin के hearing में भी आया था ये वही है जो kyang को दिखता रहता है इस नामना नाम जेंच कर दिया था इसी वज़े से इसे spot नहीं कर पाए इस बेस्मेंट में ये psychologist मरी थी इसी बेस्मेंट का ये owner है इसका और एक घर है अब इसे पकड़ने के लिए ये सब वहाँ पोच जाते है जब वह यहाँ पोचते है तो यही वह बेठा हुआ होता है इन सब के सामने ये suicide कर लेता है इसने ही ये सब crime किये थे इन सब के सबूत इसके घर में इने मिल जाते है अब जो real serial killer था इसके बारे में इने पता चल चुका है तो एक case बन हो जाता है प्रिटिंग मरने से पहले एक city डिडिक्ट्टू कैंग को भिजवाता है ये अब डिडिक्ट्टू कैंग को मिल चुकी है कैंग पुलिस टेशन से गाड़ी में निकल जाता है कि इनके पास उसका एक cover कराता है कि अब तुमारे husband को शान्ती मिलेगी उसके जुकी नगार थे जेनको पकड़ना चाता था और वो सब मर चुके है किम अभी भी murder के जो files होते है इसा ही देख रही होती है वहाँ पर एक अलग चीज़ वो notice कर दिये के थी के एक murder जहाँ हुआ था वहाँ पर तीन footprints होने चाहिए थे एक murder के मेरे ordered it to Kang के और वहाँ दो ही थे इसका मतलब है वहाँ serial killer था ही नहीं Kang ने murder किया हो सकता है ये जाकर Kang के phone records निकलवा थी है इन phone records में देखती है तो Kang को murder होने से पहले हमेशा phone आया करता था और ये serial killer का ही था किम को अब शक जाता है और पहला hospital का जो staff था जो murder कर रहा था इसके पास उसे मिलने के लिए जाती है अभी ये कोमा से बहार आ चुका है और इसके doctor से बात करती है doctor कहते है कि एक hypnotize state में था ये जो सब कर रहा था इसके control के बहार था अब कि इनको पता चल जाता है कि शीन ने इसे hypnotize किया था शीन ने इस आदमी के mind में सब कुछ information भर दी थी जब भी शीन को लगता था कि अब murder होना चाहिए तो इसके mind में ये कुछ trigger लगा देता था ये जो trigger होते थे कोई भी हो सकता है जब phone की ring बचती थी तो जो इसका victim है इसका subconscious mind trigger हो जाता था अब जिसे वो चाहिए उसे mark कराता था किम अब figure out करती है कि यही चीज कैंग के साथ भी हुई थी क्योंकि murder होने के पहले कैंग को call आता था और इसके बाद murder होते थे शीन को मिलने के लिए जो भी सब जाते थे वो सब इस तरह से hypnotize हो जाते थे हमने movie में देखा है कैंग जब शीन से मिलने के लिए जाता है तो अपने साथ एक ring लेकर जाता है शीन उस ring से खेल रहा होता है इस ring से ही वो इसे hypnotize कर देता है कैंग को अब एक CD मिली है ये CD जब वो लगाता है तो कैंग फिर से trigger हो जाता है वो जाकर एक औरत का murder करकर आता है कींग भी कैंग की location निकालती है वो C के पास ही होता है वहाँ जाकर वो देखती है वहाँ जाकर एक औरत का उसने murder कर दिया है शीन ने मरने से पहले कहा था कि मैंने अपनी मदर को भी मार दिया है अब कैंग ने जिस औरत को मारा है यह शिन की मदर ही थी जब किम वहाँ पोच्टी है तो कैंग को पच्टा हो रहा होता है वो अपने आपको गन चलाने वाला होता है पर वो चला नहीं पाता शिन ने कैंग से कहा था कि murder solve करते करते तुम ही monster मत बन जाना तो यही अब हुआ है कैंग खुद ही monster बन जुका है किम कैंग की gun लेती है और कैंग को ही मार डालती है किम का husband भी शिन की ही investation कर रहा था शिन ने उसे भी hypnotize किया था इसी वज़े से किम के husband ने अपने आपको मार दिया था अगर कैंग जिन्दा रहता तो शिन ने अभी उसके मायन में और क्या fit किया है यह किसी को पता नहीं है कैंग और भी murder कर सकता था इसलिए किम अब उसे मार देती है किम को बहुत ही पच्टा होता है और वो रोने लग जाती है इस केस में लास्ता को कुछ भी करने पाई यही इस movie की बहुत दी sad ending हो जाती है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इसे like और comment ज़रू कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस channel सब्सक्राइब कर दीजे और bell notification icon दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नगर के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया